आज मैं आपके साथ बॉर्डर का एक ऐसा डिज़ाइन शेयर करूँगी कि देखते ही आप इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये डिज़ाइन है ही इतना आसान और देखने में भी बहुत प्यारा लगता है। इस डिज़ाइन को मैं fabric पट्टी और Pintucks का इस्तेमाल करके बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैंने तीन इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी ली है और इसके ऊपर मैंने इस तरह से एक एक इंच की दूरी पर Pintucks बना लिए हैं। कपड़े की इस पट्टी के ऊपर मैंने फ्यूज़ पेपर पहले ही चिपका लिया था, लेकिन फ्यूज़ पेपर चिपकाना बिल्कुल ऑप्शनल है। आप सिंपल कपड़े के ऊपर भी इस तरह से Pintucks बना सकते हैं। इस पट्टी की लंबाई आपको उतनी ही चाहिए होगी जितनी आपको अपने Trouser के पौंचे, कमीज़ के दामन या बाजू की चौड़ाई चाहिए। बस एक इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा क्योंकि हम इसके ऊपर Pintucks बना रहे हैं। अब Pintucks वाली पट्टी तैयार करने के बाद मैंने कुछ रेक्टेंगल्स काट लिए हैं ग्रीन कलर के fabric में से। इनकी चौड़ाई सवा दो इंच है और लंबाई साढ़े चार इंच। तो इस तरीके से अब इनको बीच में से फोल्ड करना है और इसके बिल्कुल सेंटर में हमें एक क्रीज बना लेनी है। सभी पीसेस को बीच में से फोल्ड कर करके क्रीज बना लेनी है इस तरह। और अब हम इन्हें साइड पर रख देंगे। अब ये डिज़ाइन मैं कुर्ती की बाजू पर बना रही हूँ तो मैंने Pintucks वाली पट्टी को कुर्ती की बाजू के ऊपर रखा है। बाजू के कपड़े की रॉन्ग साइड पर हमें इसको इस तरह से उल्टा करके रखना है और अब इसको इस तरह सीधा करके एक टॉप स्टिच लगाना है। अब इसको हमें सीधी तरफ मोड़ देना है और इसके ऊपर की तरफ एक सिलाई लगाकर इसको अच्छे से अटैच कर देना है बाजू के आगे इस तरह। अब जो ग्रीन कलर के fabric से मैंने रेक्टेंगल्स काटे थे ना, उनको मैं अटैच करूँगी। तो ये देखिए, इस बॉर्डर की बिल्कुल किनारी पर हमें इन रेक्टेंगल्स को अटैच करना है और जो हमने सेंटर में क्रीज बनाई थी ना, बिल्कुल उसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से। तो सभी रेक्टेंगल्स को मैंने अटैच कर लिया है और अब मैं इन्हें इस तरीके से फोल्ड करके ट्रायंगल्स बनाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मुझे रियलाइज़ हुआ कि ट्रायंगल्स का कपड़ा काफ़ी मोटा हो गया था, क्योंकि ट्रायंगल बनाने के लिए जब मैंने कपड़े को फोल्ड किया तो काफ़ी सारी लेयर्स इकट्ठी हो रही थी कपड़े की, इसलिए मैंने इन रेक्टेंगल्स को आधा आधा काट दिया। ये देखिए इस तरह से मैंने इन रेक्टेंगल्स को काट दिया और सिर्फ स्क्वायर पीसेस बच गए यहाँ पर कपड़े के। अब इन स्क्वायर पीसेस को मैंने फोल्ड करके ट्रायंगल की शेप दे दी। एक बार मैं इसे फोल्ड करके ट्रायंगल की शेप दे दूंगी और बाद में जो भी थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा fabric बचा होगा साइड पर वो मैं काट के अलग कर दूंगी। ये देखिए अब बहुत आसान तरीके से इसके ट्रायंगल्स बन जाएंगे और इसके ऊपर हमें इस तरीके से सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए ट्रायंगल्स को फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाकर इसको अच्छे से अटैच करते जाएंगे इस तरह।
ये देखिए, बिल्कुल सफाई से हमें इसके ऊपर सिलाइयाँ लगानी हैं। और इस तरह से सभी ट्रायंगल्स के ऊपर सिलाइयाँ लगाने के बाद इनके साइड्स में जो भी एक्स्ट्रा fabric दिख रहा है ना, उसे काट के हमें अलग कर देना है इस तरह से। और अब हमें इसके ऊपर Lace लगानी है। तो वाइट कलर की Lace का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ और इस Lace के ऊपर छोटे छोटे सीक्वेंस भी लगे हुए हैं। आप कोई भी Lace ले सकते हैं अपनी पसंद की, लेकिन बहुत ज़्यादा चौड़ी Lace मत लीजिएगा। Lace को इस तरह से अटैच करने के बाद हम इसको फोल्ड करेंगे और जो सिलाई Lace को अटैच करने के लिए लगाई थी ना, बिल्कुल उसके ऊपर हमें सिल देना है इसको। इससे Lace की किनारी अंदर ही दब जाएगी और सिर्फ डिज़ाइन वाला हिस्सा बाहर की तरफ नज़र आएगा। अब इस कपड़े के ऊपर हम एक टॉप स्टिच लगा देंगे। अब इस डिज़ाइन को थोड़ा और सुंदर बनाने के लिए मैं इसके ऊपर ये हाफ बीड्स अटैच करूँगी। आप चाहे तो सिंपल वाले बीड्स सुई धागे से भी लगा सकते हैं। तो कोई भी fabric ग्लू ले लीजिए और इस तरीके से इन बीड्स को यहाँ पर हम कोने पर अटैच करेंगे। इससे डिज़ाइन तो सुंदर लगेगा ही, जो थोड़े बहुत धागे नज़र आ रहे होंगे इसके बीच में वो भी छुप जाएंगे। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा और इसी तरह के और वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही आप मुझे Snapchat पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ और वीडियोस डालती रहती हूँ। Snapchat का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching, bye bye.